बिनोमो में आपका स्वागत है वितिय बाजारों में ट्रेड करें और अनुभव प्राप्त करें एक हजार डॉलर्स का मुफ्त डेमो खाता अभी आजमाए हाली में आरियन को नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो की SIT टीम ने समन भेजा था आरियन टीम के पास बयान दर्ज करने नहीं पहुँचे थे आरियन ने SIT टीम को तब्यत खराब होने का हवाला दिया था कयास लगाए जा रहे हैं कि आज आरियन खान बयान देने के लिए NCB की SIT टीम के पास जा सकते हैं इससे पहले SIT टीम ने रविवार को अचट कुमार और अर्बास मर्चंट से भी पूछ डाच की थी इस बीच आरियन खान को लेकर एक बड़ी खबर सामने आई है मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा है कि जेल से आने के बाद भी आरियन इस सदमे से उबर नहीं पा रहे हैं आरियन खान काफी गुंसम रहने लगे हैं आरियन ने खुद को अपने कमरे में कैद कर लिया है आरियन खुद में ही खोए रहते हैं आरियन किसी से भी बात करने में इंटरस्ट नहीं दिखाते। जेल से बाहर आने के दस दिन बाद भी आरियन खान ठीक तरह से अपनी जिन्दगी नहीं जी पा रहे हैं। खबरों की माने तो शारुक का परिवार आरियन को पूरा समय दे रहा है। परिवार आरियन पर किसी तरह का दबाव नहीं डालना चाहता। चंद रोज पहले खबरे आई थी कि शारुक अपने बेटे की सिक्योरिटी को लेकर काफी जादा चिंतित है। दावा किया जा रहा ह है कि बॉलिवूट के किंखान अपने बेटे के लिए एक बॉडिगाट की तलाश कर रहे हैं जो कि आरियन का हमेशा ध्यान रख सके। वाकई में आरियन को इस बड़े सदमे से निकलने में काफी वक्त लग सकता है। इस वीडियो में इतना ही।